ठीक है, हमारा अगला टॉपिक है targetcouple. तो targetcouple आपको थ्योरी में पहले तो पूछा जाता था, बहुत वेरी शॉर्ट नोट में पूछा जाता था, अब थोड़ा कम पूछा जाता है। वाइवा के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि targetcouple वाइवा में पूछा ही जाता है। अब pre PG के लिए अभी तक तो मुझे नहीं मिला, लेकिन इंपॉर्टेंट तो है। तो शुरू करते हैं, targetcouple का मतलब क्या होता है। targetcouple का मतलब होता है एक ऐसा कपल जिसमें फीमेल जो है वो रिप्रोडक्टिव एज ग्रुप में है, मतलब वो ये 15 टू 49 ईयर्स, और साथ में इसमें eligible couple से अलग यहाँ पे है कि साथ में उन, उस कपल ने अपना डिज़ायर्ड फैमिली साइज़ यानी कि जितने बच्चे उन्हें पैदा करने थे उतने बच्चे पैदा वो कर चुके हैं, या फिर एटलीस्ट 2 से 3 बच्चे उनके लिविंग बच्चे, ज़िंदा बच्चे हैं। तो targetcouple का मतलब होता है ऐसा कपल जिसमें फीमेल जो है वो रिप्रोडक्टिव एज ग्रुप में है और अपना डिज़ायर्ड फैमिली साइज़ पूरा कर चुकी है, मतलब कि 2 से 3 बच्चे ज़िंदा बच्चे उनके हैं, उसको कहते हैं हम targetcouple. तो ऐसा targetcouple जो होता है जिसने अपनी फैमिली पूरी कंप्लीट कर चुकी है, उसके लिए हम स्टेरिलाइजेशन मेथड को प्रेफर करते हैं। eligible couple में कैसे अलग था? eligible couple में हम कोई भी कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड्स उनकी चॉइस की देते थे उनको, लेकिन targetcouple में हम स्टेरिलाइजेशन मेथड को प्रेफर करते हैं। क्यों? क्योंकि उनकी फैमिली साइज कंप्लीट हो चुकी है। उसके बाद अभी की बात करें तो अब eligible couple टर्म को ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं as compare to targetcouple को। क्यों? क्योंकि अब targetfreeapproach का इस्तेमाल करते हैं, जबकि पहले हम targetorientedapproach का इस्तेमाल करते थे आरसीएच में। समझे? तो मतलब क्या है इसका कि पहले हम targetorientedapproach करते थे। targetorientedapproach का मतलब क्या होता था कि जैसे कि आंगनवाड़ी वर्कर हैं, जैसे कि पीएचसी है, जैसे कि सीएचसी है, इनको ना एक टारगेट दे दिया जाता था कि भाई आपने यहाँ, अ, कपल्स को देखो कि कितने ऐसे हैं जिनको स्टेरिलाइजेशन कराने की ज़रूरत है, तो उन स्टेरिलाइज, उनको पकड़ो और उनका स्टेरिलाइजेशन करवा दो। तो ये उनको ना टारगेट दिया जाता था और इसीलिए उनको targetcouple टर्म भी वहाँ पे यूज़ होती थी। मगर इस चक्कर में होता क्या था, अब जो आंगनवाड़ी कार्यकर्ता है अगर वो अपना टारगेट पूरा नहीं करेगा तो उसके पैसे कटेंगे, जो पीएचसी पे डॉक्टर है उसके पैसे कटेंगे, जो सीएचसी पे डॉक्टर है उसके पैसे कटेंगे अगर टारगेट पूरा नहीं करेंगे तो। वो क्या करते थे, अपना टारगेट पूरा करने के चक्कर में किसी को भी लाके टारगेट पूरा कर दिया, एलिजिबल उनको स्टेरिलाइजेशन कराना है नहीं कराना है इससे मतलब नहीं है, जल्दी से जल्दी टारगेट पूरा करो। उसमें हो क्या रहा था, बहुत सारे ब्लंडर भी होते थे। आपने देखा था कि कई बार जैसे कि उनकी फैमिली साइज़ कंप्लीट नहीं हुई है फिर भी उनका स्टेरिलाइजेशन करा दिया। इनफैक्ट बड़े बड़े ब्लंडर भी हुए हैं कि शादी भी नहीं हुई थी तब भी स्टेरिलाइजेशन करा दिया, ये भी देखा गया।
इस चक्कर में हमने जो पहले यूज़ करते थे that was target oriented approach, इसको हमने बंद कर दिया और हमने शुरू की Targetfreeapproach। तो Targetfreeapproach जब शुरू की तो इसीलिए हमने उसमें eligible couple टर्म यूज़ करना शुरू किया और जो ख़त्म हो गई है that is targetorientedapproach, उसमें हम targetcouple का इस्तेमाल करते थे। तो ये चीज़ आपसे वाइवा में पूछी जा सकती है, Targetfreeapproach क्या होती है, targetorientedapproach क्या होती है, कैसे eligible couple targetcouple से डिफरेंट है। तो आपको targetcouple में इतनी चीज़ें पता होनी चाहिए। आपसे वाइवा में पूछा जा सकता है कि भाई targetcouple की डेफिनेशन बताओ। आपसे वाइवा में पूछा जा सकता है कि targetcouple में स्टेरिलाइजेशन प्रेफर करोगे कि दूसरी कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड्स, और आपसे वाइवा में पूछा जा सकता है कि Targetfreeapproach क्या होती है, targetorientedapproach क्या होती है, कैसे eligible couple targetcouple से डिफरेंट है। तो इतनी चीज़ें आपको targetcouple में याद होनी चाहिए। Thank you.